नमस्कार, मैं हूं सुमित, NDTV में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ में भोजपुरी Actress Rani Chatterjee, जो कि अपनी फिल्मी करियर को लेकर काफी कुछ खुलासा करने वाली हैं। रानी, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
<laughs> NDTV के सभी दर्शकों को नमस्कार और thank you Sumit, आपने मुझे ज्वाइन किया अ, मेरी ऑडियंस के साथ कनेक्ट करने के लिए।
सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि आप I think set पे हैं और आप शूट के लिए तैयार हो रहे हैं, तो ये किस फिल्म की शूट के लिए आप जा रही हैं आप?
ये मेरी अपकमिंग नई फिल्म है जिसके डायरेक्टर है मंजुल ठाकुर। अ, फिल्म का नाम आप सुन के हंस पड़ेंगे, सास बहू चली स्वर्ग लोक।
सात बहू चली स्वर्गलोक।
it's like com सा, सास बहू चली स्वर्ग लोक।
सास बहू चली स्वर्गलोक।
या it's comic film.
सबसे बड़ी चीज ये है कि जो फिल्म्स के नाम होते हैं वो इतने कॉमेडी, मतलब उनको सुनते ही हंसी आ जाए, ऐसा क्यों होता है? सीरियस नाम क्यों नहीं होता?
क्यों, क्योंकि कॉन्सेप्ट वैसा होता है। हर क्या होता है कि हर एक दौर में एक जोन चलता है फिल्मों का।
हम्म।
जैसे इस वक्त, जैसे मैं टेलीविजन की अगर बात करूं तो सालों से सास बहू की लड़ाइयां चल रही हैं जो कभी खत्म ही नहीं होती हैं।
हम्म।
तो इस वक्त जो भोजपुरी में चल रहा है, सास बहू की लड़ाई स्वर्ग लोक तक पहुंच चुकी है। तो एक जोन चल रहा है इस वक्त, that's why इस तरह के कॉन्सेप्ट अभी आ रहे हैं। और जो टाइटल की आपने बात की, कॉन्सेप्ट ही ऐसे होते हैं कि टाइटल ऐसे रखने पड़ते हैं।
आपके फैंस यूपी बिहार के अलावा नॉर्थ में भी काफी हैं, तो अ, कभी किसी ने आपको ये कॉम्प्लीमेंट नहीं दिया कि आपको बॉलीवुड में हिंदी फिल्म्स में या तो सीरियल्स में ट्राई करना चाहिए, क्योंकि मोनालिसा।
एवरी डे। हम्म।
जी, मोनालिसा।
एवरी डे मुझे आता है ये।
जी,
मोनालिसा, वो हाँ मोनालिसा।
मोनालिसा आजकल टीवी सीरियल्स में भी काम कर रही हैं, अगर आपको पता हो तो। तो कभी आपको एज ए ऑफर हुआ?
बिल्कुल बिल्कुल अ, बिल्कुल पता है। जी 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 बिल्कुल, अ, आप मुझे सुन अ, नहीं, बिल्कुल होते हैं और मैंने अभी दो टेलीविजन शो किए भी हैं।
आपको कभी ऑफर नहीं होते फिल्म या सीरीज?
मेरा हिंदी का सफर तो 2019 से ही शुरू हो गया था, बट अ, मैंने क्या किया कि मैं भोजपुरी में भी जुड़ी रही हूँ और हिंदी में भी। अभी मैंने एक शो ब- खत्म किया है, बेटी हमारी अनमोल। अ, और उसके पहले ही मैंने एक मस्त मौली अ, शो किया था खतरों के खिलाड़ी के बाद। सो अभी हिंदी की तरफ भी मेरा धीरे धीरे चल रही है। मुझे बहुत टाइम से लोग बोल रहे हैं कि मैं काम करूं बॉलीवुड की तरफ, बट मैं एक बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट फिल्म की अगर बात करूं तो मैं चाहूंगी कि बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ मुझे कोई अच्छी फिल्म ऑफर हो तो डेफिनेटली why not.
जैसा कि आपने बताया कि आप अ, हिंदी इंडस्ट्री में, फिल्म इंडस्ट्री में आप 2019 से काम कर रहे हैं, तो भोजपुरी और हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में क्या अंतर आपको देखने को मिला?
लैंग्वेज के अलावा?
देखिए अंतर अ, अंतर तो एक ही है, वो है बजट का।
बजट का।
बाकी वहां पर भी कैमरेज होते हैं, लाइट्स होती हैं, स्क्रिप्ट राइटर होते हैं, डायरेक्टर होते हैं, यहाँ पर भी सेम है। बजट का इशू है। वहां पर बहुत टाइम मिलता है, वहां पे एक फिल्म के लिए अ, आपको सौ दिन मिलते हैं, यहाँ पे हमें एक फिल्म के लिए बीस पच्चीस दिन मिलते हैं। आप सोच रहे हैं कितना कितना फर्क है बजट का।
जी जी।
तो बजट का फर्क है, बाकी यहाँ पर भी उतने ही टैलेंटेड लोग हैं और अ, अ, बस हमारे पास टाइम ड्यूरेशन बहुत कम होता है, हमें कम समय में बहुत अच्छा काम करके देना होता है। ये फर्क है, ये बहुत बड़ा फर्क है, मेजर फर्क है ये।
अगर हम भोजपुरी सिनेमा की तरफ रुख करें तो इसकी कास्टिंग प्रोसेस क्या रहती है, लाइक द बॉलीवुड?
ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अभी जैसे मैं जो अभी ये फिल्म कर रही हूँ, अ, सास बहू चली स्वर्गलोक, इसमें मेरे और अ, हम दो तीन जो हम दो एक्ट्रेसेस हैं और जो सास बनी है, हम तीनों के अलावा जितनी की भी कास्टिंग हुई है सबके ऑडिशन लेके कास्टिंग की गई है।
हम्म हम्म हम्म।
और इसके अलावा भी जो फिल्में होती हैं, लीड्स जो होते हैं, लीड्स नोन फेस होते हैं और जो अनोन फेस आते हैं, न्यू आते हैं, उनका ऑडिशन लिया जाता है। सेम प्रोसेस है। और कभी कभी ऐसा भी होता है जो बॉलीवुड में भी होता है, क्योंकि किसी का खास है तो उसको कास्ट कर लिया जाता है।
अच्छा, नेपोटिज्म Bhojpuri इंडस्ट्री में भी है, ये कह सकते हैं?
ऑफ कोर्स है, ऑफ कोर्स है, ऑफ कोर्स।
क्या आपने ऐसी कुछ सिचुएशन आपने ऐसी कुछ सिचुएशन आपने है अ, मतलब फेस की है कि आपको रिप्लेस कर दिया गया है नेपोटिज्म की वजह से?
बहुत है। अभी तो नहीं, जब मैं जब मैं नेपोटिज्म की वजह से नहीं मुझे रिप्लेस किया गया है। मेरे साथ बहुत स्टार्टिंग स्टार्टिंग में होता था कि मैं हीरो की कभी फेवरेट नहीं रही। जो हमारे मेल एक्टर होते थे तो उनको कास्ट किया जाता था जो उनकी फेवरेट है। अब मैं इसको नेपोटिज्म में गिनूं या मैं पर्सनल फीलिंग्स गिनूं, मतलब I don't I don't know कि मैं इसको कैसे एक्सप्लेन करूं। uh, तो स्टार्टिंग डेज में होता था जब मैं बहुत नई थी, मेरी एक ही फिल्म आई थी, सुपरहिट हुई थी, बट मैं फिर भी स्ट्रगल कर रही थी। एक ससुरा बड़ा पैसा वाला हिट देने के बाद I am still struggling, struggling ये कि I am not a favourite of heroes.
जी।
तो अभी तो वो सिचुएशन मेरे साथ नहीं है, बट I know कि अभी भी ये सिचुएशन में बहुत लड़कियां सफर करती होंगी।
क्या Bhojpuri इंडस्ट्री में कैट फाइट भी होती है? जैसे बॉलीवुड में तो हम सुनते हुए आते हैं, कभी आम्रपाली दुबे के साथ हुई हो, अक्षरा सिंह, मोनालिसा।
क्या मतलब कट गई थी आवाज, क्या पूछा आपने?
Cat fight, cat fight, cat fight, cat fight.
नहीं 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 देख नहीं, कैट फाइट तो आ, आ, मेरे साथ तो नहीं हुई। और डेफिनेटली जब हम जो हमारी और भी पुरानी हीरोइंस रही हैं, रिंकू घोष, पाखी हेगड़े, मोना, जैसे आपने अभी आम्रपाली का नाम लिया, काजल राघवानी है, कैट फाइट नहीं रही, क्योंकि हम सब जानते हैं कि हम सबकी अपनी अपनी अलग क्वालिटीज थी और हम कुछ सात आठ ही फेस रहे हैं भोजपुरी के जो ग्लोबली जाने जाते हैं, तो हम सबकी अलग अलग क्वालिटीज थी, तो कैट फाइट नहीं रही। हाँ, एक हेल्दी कंपटीशन आप बोल सकते हैं, हेल्दी कंपटीशन बोल सकते हैं कि मैंने ये हिट दी है तो उस, वो बोल के मैं भी हिट देना है, मुझे ये करना है, तो ये कंपटीशन आप बोल सकते हैं। बाकी कैट फाइट तो नहीं रही।
कुछ लोगों का ये भी कहना है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में काम काफी इजीली मिल जाता है बॉलीवुड से अगर तुलना करें तो।
आ, इस बारे में मैं क्या बोलूं, फिर लोग बोलेंगे कि मैं बहुत बोलती हूँ। एक तो मैं वैसे भी बहुत बोलती हूँ।
नहीं, आप बोलिए। नहीं, बोलिए बोलिए बोलिए।
<laughs> देखिए, इजी तो है। अ, जैसे कि मैं मेरा जो सफर रहा, मुझे बहुत जद्दोजहद करनी पड़ती थी। मैं, मेरी फिल्में हिट होती थी तब जाके मुझे फिल्में मिलती थी, अदरवाइज मैं बहुत प्यार से हटा दी जाती थी। अगर मेरी फिल्में हिट नहीं होती तो मैं अभी तक नहीं होती, मैं कब का मेरा पैकअप हो चुका होता इंडस्ट्री से। बट अभी ये है, ये चीज है कि आप फलाना के फेवरेट हैं तो आपको बहुत इजीली फिल्म मिल जाती है, लेकिन मिल तो जाती है, बट आपका करियर यहाँ बनेगा इसकी गारंटी नहीं है, क्योंकि करियर तो उन्हीं का बनता है जो अच्छे परफॉर्मर होते हैं।
जी। <clears throat>
This is true, this is true.
Rani, Bhojpuri industry में जो एक रीजनल लैंग्वेज होता है वो कितना काम करता है? जैसे साउथ में अगर काम करना है तो आपको तेलुगु, तमिल, मलयालम ये आना चाहिए। तो क्या भोजपुरी में काम करने के लिए क्या आपको हिंदी, हिंदी के अलावा भोजपुरी इज मस्ट, ऐसा है?
Of course, of course, of course आनी चाहिए, ऑफ कोर्स आनी चाहिए।
क्योंकि डबिंग भी चलती है आजकल, डबिंग आजकल डबिंग भी होने लगी है जैसे, है ना?
डबिंग होती है, डबिंग होती है, लेकिन डायलॉग्स तो आपको ही बोलने हैं ना।
हम्म।
डायलॉग्स आपको ही बोलने हैं। अगर आपको हंड्रेड परसेंट नहीं आती है बट आपको सेवेंटी परसेंट तक तो आनी चाहिए।
जी।
और अभी अभी की जो मेकर्स हैं, अभी जो फिल्में बन रही हैं, अभी बहुत ही फैमिली ड्रामा बन रहा है, सास बहू, फैमिली मतलब परिवार वाली फिल्में बन रही हैं, तो अभी तो और ज्यादा जो हमारी फिल्में हैं वो मास से होकर सीधा एकदम देसी हो गई हैं, मास सिनेमा से देसी हो गई है, तब तो और ज्यादा जरूरत पड़ती है।
जी।
और अभी बहुत अच्छी बात यह भी कि यूपी गवर्नमेंट ने जब से सब्सिडी पास की है तब से मैक्सिमम यूपी और बिहार के एक्टरों को कास्ट किया जा रहा है, तो देसीपन और नजर आता है फिल्मों में।
हम्म। जी। हम्म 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 हम्म।
तो इट्स वेरी वेरी मस्ट कि आपको लैंग्वेज की कमांड होनी चाहिए।
अ, रानी, काफी अ, ये जो मुद्दा है इसका जवाब देना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, पर हम पूछना चाहते हैं कि जैसे बॉलीवुड में एक Casting couch मुद्दा हमेशा से चलता हुआ आ रहा है, क्या बॉलीवुड में, सॉरी भोजपुरी इंडस्ट्री में भी क्या ऐसा कुछ आपके आसपास कुछ सुनने के लिए आया हो या तो आपके साथ हुआ हो ऐसा कुछ?
नहीं, मेरे काउच का मीनिंग अभी बदल गया है। Casting couch एक जमाने में जब मैंने शुरुआत की थी, उस जमाने में Casting couch किसी रेप से कम नहीं होता था। मतलब उसकी अगर बात कोई करे तो सपोज तो कि रेप की बात हो रही है, आप भी अच्छे जानते होंगे।
जी।
अभी अभी ऐसा है कि अ, जो मैं देखती हूँ कि हर तरफ से सहमति है तो लोग साथ रहते हैं, और फिर उसके बाद नहीं बनती है तो Casting couch का नाम दे देते हैं। जो मैंने देखा है, वेरी रियल ऑनेस्ट आंसर है मेरा ये <laughs> कि अभी तो सब जगह सहमति हो जाती है, मैं खुद देखती हूँ। और अभी ना पहले ऐसा था कि कोई भी आदमी किसी लड़की के साथ जबरदस्ती कर सकता था। हमारी इंडस्ट्री में ऐसा कभी नहीं रहा कि आपके साथ किसी ने जबरदस्ती कर दी है, नहीं, ऐसा पहले भी नहीं था। तो अभी तो सब अपनी सहमति से करते हैं, और जब बात नहीं जमती है, नहीं बनती है, तो फिर उसको Casting couch का नाम दे दिया जाता है।
अब मैं आपको हिंदी में कुछ हिंदी फिल्म्स के मैं कुछ आपको डायलॉग्स आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, उनको आपको भोजपुरी में ट्रांसलेट करना है, ठीक है?
ओके।
थोड़ा एक्साइट एक्साइटमेंट वाला ये है ना?
ओके। <laughs> या या
तो अ, या पहला अ, जो अ, ये जो फिल्म थी ये जवानी है दीवानी, उस फिल्म का ये डायलॉग है, लाइफ में जितना भी ट्राई करो कुछ ना कुछ छूट ही जाता है। इसको भोजपुरी में कैसे कहेंगे कहेंगे?
जिंदगी में कितना भी कोशिश कर, कुछ ना कुछ छूटे जाए।
जिंदगी में जितना भी कोशिश कर कुछ ना कुछ छूट ही जाए।
जिंदगी में जितना भी कोशिश कर, कुछ ना कुछ छूटे जाए।
करा छूटी जाए, छोटी जाए।
हाँ, छूटे जाए।
वाह वाह। चलो अब दूसरे अ, हम एक डायलॉग की तरफ आते हैं। तुम पहले ही इतनी खूबसूरत थी या वक्त के हिसाब से आपका ये चेहरा बदल गया?
वक्त ने की वक्त ने किया कोई हसीन सितम। ए तू पहला ही इतना खूबसूरत रहलू हा कि वक्त ने कोनो हसीन वक्त कैले बड़ा कोनो हसीन सितम। <laughs> Oh God.
ये ये जो Dialogues हैं मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूं पर कहीं ना कहीं वो लाइन छूट रही है, वर्ड्स वर्ड्स वो छूट रहे हैं।
या या या
<laughs> अ, रानी, अ, जैसा कि हम जानते हैं कि अ, पवन सिंह चुनाव लड़े थे लोकसभा, तो और वो चुनाव ये लोकसभा चुनाव जीत नहीं पाए, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि आपने उनको कॉल करके कुछ आपके आपने कुछ उनको दुख व्यक्त किया ऐसा कुछ?
अ, बिल्कुल, मैंने मुझे बड़ी खुशी, हमें तो बहुत पहले से ही पता था कि वो उनका फ्यूचर वो वहां पर देख रहे हैं पॉलिटिक्स में। और अ, जब उनको फाइनली टिकट मिली, एक तो पहले जब टिकट मिली तो उन्होंने मना किया, और फिर टिकट कैंसिल हुई तो उस बारे में भी बात हुई, और फिर जब फाइनली उन्होंने अ, निर्दलीय से अ, लड़ने का डिसाइड किया, हम का, काफी खुश थे। और अ, मुझे तो पूरा यकीन था कि वो जीत जाएंगे, एक्चुअली मुझे पूरा यकीन था, बट ठीक है, it's luck. But उन्होंने पूरा कोशिश किया, बहुत मेहनत की उन्होंने, अपना सारा काम छोड़कर सिर्फ वहां पर वो लगे रहे, इसको मैं अप्रिशिएट करती हूँ। और जब वो हारे थे तब मैंने एक बात उनसे कही थी कि कोई नहीं, अगली बार सही, कोशिश करते रहना चाहिए।
सूत्रों से खबर मिली है कि उन्होंने एक नई पार्टी अ, बनाई है, तो क्या हम ये समझें कि रानी चटर्जी उनकी पार्टी ज्वाइन करने वाली हैं?
अच्छा,
आपको नहीं पता?
नहीं ऐसा नहीं, बिल्कुल मुझे कोई आइडिया नहीं है इस बारे में। और मैं कोई पार्टी ज्वाइन नहीं करूंगी, कि, किसी की भी कोई पार्टी ज्वाइन नहीं करूंगी। मैं जनता हूं, मैं जनता की तरफ से खड़ी रहूंगी।
जनता जो चाहेगी वो करूंगी।
पर रानी, ये तो लगता होगा कि मुझे भी पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी चाहिए, क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री के कितने एक्टर्स हैं, निरहुआ की बात करूं, रवि किशन की बात करूं, पवन सिंह की बात करूं, आई थिंक अक्षरा भी उस तरफ जाने के रुख में है, मतलब ट्राई कर रही है।
मुझे तो 2014 से ही टिकट्स के ऑफर आए हैं। इस बार भी मुझे प्रस्ताव मिला था, पर मैं अपने आप को नहीं देखती हूँ। आप, क्योंकि मैं पहले तो मैं एक एक्टर हूँ और I love acting. मैं सोते जागते मैं फिल्मों में अपनी एक्टिंग में, अभी मेरा टीवी इंडस्ट्री में भी अच्छा काम चल रहा है। सो मैं अपने आप को बिल्कुल भी पॉलिटिक्स में नहीं देखती हूँ क्योंकि वो मेरा जोन नहीं है। और बट मैं ये नहीं कहती कि मैं कभी नहीं जाऊंगी। जीवन में कभी मुझे लगेगा कि अब मुझे जाना चाहिए और जनता की सेवा के लिए जाना चाहिए तो डेफिनेटली मैं जाऊंगी, बट अभी स्टिल नो।
मेरा आपसे एक आखिरी सवाल, क्या भोजपुरी सिनेमा में जीरो फिगर जरूरी नहीं है?
जी नहीं है।
उसका रीजन?
<laughs> uh, मैं ये मैं ये नहीं कहती कि बहुत ही फैटी हीरोइन की जरूरत है, फिट हीरोइन चाहिए, लेकिन जीरो फिगर नहीं चाहिए, क्योंकि हमारी जो फिल्में हैं, आप खुद एक आ, आ, मेल है, आदमी है, आ, साड़ी में पतली दुबली लड़कियां नहीं अच्छी लगती। साड़ी में एक
पर बॉलीवुड में तो अच्छी लगती हैं।
तो वो एक अलग तरह की साड़ी होती है। आपने अभी जैसे आप मेरा आउटफिट देख रहे हैं, I am like अ सिंदूर, झुमके, एकदम घूंघट वाली लड़की, आप देख रहे होंगे मुझे।
जी।
तो हमारा जो लुक होता है, it's pure Indian desi look. वो तो बड़ा ग्लैमरस लुक होता है भाई। बॉलीवुड में जब दीपिका पादुकोण साड़ी पहनती है तो लाइक अ सेक्सी बॉम्ब, वो कॉम्प्लीमेंट होता है।
हम्म।
लेकिन हम लोग जो साड़ी पहनते हैं वो लाइक अ देसी, हाँ माई जी बाबू जी खाना खा लेना, मतलब हम लोगों का एक, ये एक जोन ही अलग है। तो ये मेरा मानना है, मैं ये नहीं कहती कि सब मोटे हो जाओ, मेरा ये मानना है कि फिट रहना चाहिए। हाँ, लेकिन जब आप कोई ऐसा रोल कर रही है जिसमें आपको बहुत वेस्टर्न पहनना है तो आपको zero figure definitely, not zero, it's one two three figure also is good. But Bhojpuri के लिए मुझे लगता है थोड़ा सा हरा भरा भरी भरी सी हीरोइन होनी चाहिए, क्योंकि हम लहंगा चोली पहनते हैं, हम इंडियन आउटफिट पहनते हैं, तो हम दिखते हैं वैसे।
मतलब लंच में ये समझें, जब आपका लंच या डिनर होता है तो पाव भाजी, छोले भटूरे, दाल बाटी, ये सब।
No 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 no, कोई हीरोइन नहीं खाता, नहीं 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 नहीं। मैं खुद आ, मैं खुद पूरे ट्वेंटी फोर आवर्स में एक ही मील लेती हूँ।
जी।
अ, अभी तो हमारी जो एक्ट्रेसेस हैं अ, काफी वर्कआउट करती हैं। आपने अगर मेरा सोशल मीडिया देखा होगा, मैं बहुत वर्कआउट करती हूँ, कोशिश करती हूँ कि जीरो फिगर ना सही लेकिन मैं फैट फिगर में भी ना रहूं। तो सारे डाइट भी करते हैं।
हम्म हम्म।
Pav bhaji and chole bhature is no no no, not samosa also. <laughs> नहीं नहीं नहीं।
अ- अच्छा, आपकी फेवरेट डिश क्या है?
आ, देखिए सबसे पहले
मतलब जो बिल्कुल नहीं, जो आपके बस नाम कोई उसका बोल दे और वो बिल्कुल आपको चाहिए कि मुझे खाना ही है ये, बस सेट पर चाहिए मुझे ये।
मैं एक डिश देखकर मैं कितनी भी स्ट्रिक्ट डाइट में रहूं, मैं डाइट तोड़ देती हूँ। It's like egg curry. I don't know why I am so addicted with egg curry.
Egg curry. Okay.
<laughs> या
तो
मेरी मैं मुझे बड़ा एडिक्शन है उसका।
रानी, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, तमाम जानकारी के लिए आपके फिल्मी करियर और खासकर खाने की जानकारी के लिए <laughs> बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you. <laughs> Thank you Sumit, और आपने बहुत अच्छे सवाल किए, बड़े फ्रेश सवाल थे, you know, ऐसे वो रो, रोजाना वाले सवाल नहीं थे।
<laughs>
बहुत अच्छा लगा आंसर देने में।
नहीं, हमने ये सोचा कि रानी, हमने ये सोचा रानी कनेक्ट हो रही है तो थोड़े से फ्रेश और ऐसे सवाल पूछे जाएं जिससे वो डिसअपॉइंट ना हो, और वो हमारा काम हो गया।
और इस ऑफ कोर्स, और आपको मैं काम देकर जा रही हूँ, जो मैंने भोजपुरी में लाइंस बोली है वो आप डेफिनेटली बोलेंगे, उसको सुनकर डेफिनेटली आप बोलिएगा।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल, ये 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 वीडियो है मेरे पास, मैं बोलने की कोशिश करता रहूंगा ये, हालांकि I am not sure but I will try for you know for my best.
ji जी जी, यस।
<laughs>
आप, आप वैसे आप सुमित शुक्ला हैं, आप हैं कहाँ से?
मैं ग्वालियर से हूँ।
ग्वालियर से, ओके। तो वहां की लैंग्वेज डिफरेंट होगी, है ना?
हाँ, थोड़ी सी चंबल लैंग्वेज है या।
आ, ओके ओके ओके, चलिए ठीक है। Thank you Sumit.
Thank you, thank you so much Rani. तो ये थी हमारे साथ बॉलीवुड, बॉलीवुड के साथ साथ हम कह सकते हैं कि भोजपुरी एक्ट्रेस रानी चटर्जी, जिन्होंने अपने फिल्मी करियर को लेकर हमसे खुलकर बात की।
Thank you.
आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।